तो students, आज की आपकी joyful Saturday की activity में मैंने आपके लिए एक electro puzzle बना ही है और ये electro puzzle आप किसी भी part में, किसी भी match the column के साथ में कर सकते हैं I think आपने कोई ने कोई ऐसा game भी देखा ही होगा जिसमें आपको A column में B column से match करना होता है और buzzer और light दोनों जलती है आओ शवान, आज मैं आपको एक नई electro puzzle दिखाऊंगी तो इसमें आपको एक column में मैंने questions दियो हैं और दूसरे column में इसका कोई answer है अब मैं इसमें सबसे पहले आप से पुछती हूँ, आम आश्ये क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इसका कौन सा right option होगा? लाला रस चलो चेक करते हैं यह तो इसका सही option नहीं है माम मुझे नहीं बता तुम्हें बिल्कुल नहीं बता कि इसका कौन सा option सही होगा? नहीं बता तो क्या मैं तुम्हें बताओ कि इसमें सही option कैसे निकालते हैं? हाँ माम देखे हो, अब मैं इस wire को और इसमें जो right option होगा उसमें buzzer भी बजेगा और light भी जलेगी देखो नहीं जली यहां भी नहीं यहां भी नहीं यह भी नहीं और लाला रस्तों चेक कर चुके देखा light जली और buzzer भी जला ना क्या यह अच्छा लगा आपको तो अब मैं आपको बताती हूँ कि हम एक electro puzzle कैसे बना सकते हैं तो यह मैंने आपके लिए खास बनाई है और यह कैसे बनाते हैं यह मैं आपको आज बताती हूँ मैंने एक wooden board ले लिया था और drill करके उसके अंदर screws को fit कर लिया था बिल्कुल उनके distance पे और उसके बाद यहाँ पर भी दो holes की हुए थे उसके बाद मैंने लिये LED bulbs यह देखिए क्या यह आपको दिख रहे हैं और उसके बाद मैंने लिए थी एक 9 volt की battery यह है वो buzzer जिसकी sound अभी आपको सुनाई दी थी और उसके बाद आप कुछ भी ले सकते हैं मैंने wooden board लिया था आप एक cardboard भी ले सकते हैं और आपको चलिए connecting wires यह LED के साथ में resistor है जो कि इसके साथ लगता है ताकि LED fuse न हो जाए और अब मैं आपको बताते हूं कि मैंने connections कैसे किये थे यह देखिए मैंने अपनी मर्जी से यह किया कि first वाले screw को sixth वाले screw से connect कर दिया देखिए white wire आपको दिख रही है white wire first से sixth में connect हुई है इसी तरीके से मैंने different color का connecting wire लिया और second वाले screw को जो की blue color का आपको दिख रहा है fifth वाले से connect कर दिया third को last नीचे से third से कर दिया और इसी तरीके से मैं आप colors देखते जा रहे होंगे wires को मैंने एक दूसरे से connect कर दिया यह करने के बाद मैंने ली थी एक LED LED का positive end मैंने एक resistor से connect किया अब देखिए आपको कैसे पता चलेगा कि LED का positive end कौन सा होता है तो बच्चो ध्यान रखना है आपको कि LED में दो wires आपको दिख रहे हैं इसके जो लंबा वाला wire होता है यह इसका positive end होता है और इसको थोड़ा सा negative वाले end से दूर करके यह है resistor जिसे की flow जो है current का वो इसके अंदर optimum जा सके उसको connect कर देते हैं कुछ इस तरीके से और इसको seal कर देना चाहिए एक cover से और उसके बाद अब मैंने तो अपने connecting wire सारे इसके अंदर use कर ली हैं तो मेरे पास कोई spare नहीं है मगर अब यहां से देखिया जैसे मैंने आपको दिखाया इस resistor के साथ नीचे मैंने एक रेड वायर आपको दिख रही है connecting wire इसको connect कर दिया यह था इसका positive end इसी तरीके से negative end जो LED का था वो भी मैंने connecting wire से connect कर दिया है अब मैं यहां से दिखाती हूं आपको इसी तरीके से हम buzzer के साथ करेंगे buzzer के positive end को एक connecting wire से connect कर देंगे और buzzer के negative end को भी एक connecting wire से connect कर देंगे उसके बाद हमें क्या करना है आपको ध्यान देना है positive end जो battery का होता है देखें इसमें बने होए होते है signs भी positive और negative तो positive end जो battery का है buzzer और LED के positive wires को आप इस तरीके से battery के positive end से एक साथ connect कर देंगे battery का जो negative wire है negative end ये वाला मैंने इस पे एक battery का cover भी लगा दिया था तो जो negative end है हम उसको loose छोड़ देंगे connecting wire से connect करके और अब buzzer और LED का negative end हमने एक wire में ही connect कर दिया है अब ये सब खेल करने के बाद आप क्या करेंगे ये आपके दोनो negative ends है जो loose है ये assembly करने के बाद negative end वाले दोनो connecting wires के end को जब आप इन screw से touch करेंगे तो जो भी आपका right option है जैसे अमाश्य का right option यहाँ पर है hydrochloric amal आप कोई भी slip लगा सकते हैं ठीक है और आप इसको हर part के साथ में change भी कर सकते हैं और ये एक आपके लिए innovative game भी है first वाले end को जब आप इसके six वाले क्योंकि मेरे को पता है कि मैंने इसको first वाले को six वाले के साथ में connect किया है तो right option भी मैं जो इसका है first वाले का वो six option पर ही लखूंगी जैसे मैं इन दोनो negative ends को एक दूसरे से touch करूंगी electric circuit complete हो जाएगा और buzzer भी दबेगा और LED light भी जलेगी इसी तरीके से देखिए लाला ग्रंथी का right option है लाला रस क्यूंकि मैंने connecting wires second को fifth वाले से connect किया हुआ है इसी तरीके से third वाले को देखिए fourth वाले को ये इस option पे किसी भी और के साथ में circuit अपना पूरा नहीं करता है इसलिए ना light blink होती है और नहीं buzzer दपता है है न ये innovative game अब बताईए क्या आप मेरे साथ ऐसी और भी electro puzzles बनाएंगे क्या आपको अच्छा लगा ये मुझे comments में जरूर शेयर करिएगा कि आपको मेरी बनाई हुई electro puzzle कैसी लगी Thank you NTPC Faridabad and Chief Minister's Good Governance Associates Programme with Star Teachers of Faridabad कुझ मेरे हैं to me